नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं व्यक्ति के होठों के बारे में। व्यक्ति का चेहरा दोस्तों एक खुली किताब की तरह होता है, जिसके माध्यम से हम उसके उसके पूरे व्यक्तित्व को और उसके स्वभाव के बारे में सब कुछ सब कुछ लगभग लगभग हम जान सकते हैं और बहुत आसानी से दोस्तों हम उसको जान सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब आप पहली बार किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो उसके बारे में कोई भी जानकारी न होने के कारण आपको उसके साथ घुलने मिलने में परेशानी या असहजता होती है। लेकिन यदि यदि उसके विषय में खास बातें मालूम हो जाए तो आपको उसके साथ घुलने मिलने में आसानी रहेगी। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र की सामुद्र जो सामुद्रिक विद्या है उसके अनुसार कुछ ऐसे संकेत बताए गए हैं जिनसे व्यक्ति का स्वभाव और ख़ास बातें मालूम हो जाती है। किसी भी व्यक्ति से मिलते समय पहली बार हमारी नज़र कहाँ पड़ती है? व्यक्ति के चेहरे पर। व्यक्ति के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर हमें बहुत प्रसन्नता होती है, बराबर। और मुस्कुराहट में सबसे जो जो ज़रूरी जो रोल अदा कर रहे हैं, जो अहम रोल अदा कर रहे हैं, भूमिका अदा करते हैं, वे होते हैं उसके होंठ। इन्हीं होठों को ध्यान से देखकर किसी भी स्त्री या पुरुष के स्वभाव को समझा जा सकता है। किसी भी व्यक्ति के होठों को देखकर आसानी से बताया जा सकता है कि वह व्यवहार, आचार, विचार और कार्य क्षेत्र में कैसा होगा। बहुत ही आसानी से आप ये बता सकते हैं दोस्तों। यदि होठों को ध्यान से देखा जाए तो कुछ बातें आसानी से समझ में आ जाती हैं। जैसा कि आप जानते ही होंगे कि सभी लोगों के होंठ अलग-अलग प्रकार के होते हैं। अलग-अलग प्रकार के होठों से ही उस व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में जाना जा सकता है, जैसे उनका स्वभाव, उनका चरित्र, भाग्य और और भी बहुत कुछ बातें, बहुत सारी बातें दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही लक्षणों की जिन्हें सुनकर, जिन्हें जानकर आप जान जाएंगे कि आप जिस व्यक्ति से मिल मिल रहे हैं वो व्यक्ति कैसा है और ख़ुद आप कैसे हैं। ठीक है, तो दोस्तों होठों पर तिल वाले जातक किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं। मतलब कि जिन लोगों के होठों पर तिल होता है ऐसे लोग बहुत जल्दी दूसरों को अपने में आकर्षित कर लेते हैं। जिन जातकों के होंठ एक दूसरे पर अच्छी तरह बैठे हों ऐसे जातक बहुत सुंदर और भाग्यशाली होते हैं। लंबे होठों वाले जातक ऐसो आराम से भरपूर जीवन जीते हैं। जिन जातकों के होठों से बिल्कुल नीचे तिल होता है वे बहुत परिश्रमी होते हैं। होंठ यदि फड़के तो दोस्तों समझ जाइए कि कोई अच्छा समय आने वाला है, आपको कोई मन भावन वस्तु मिलेगी या प्रिय पात्र से आपका मिलन होने वाला है।
दोस्तों, खुले होठों वाले जातकों का स्वभाव और भाग्य बहुत रहस्यमय होता है। बाहर की तरफ उभरे हुए मोटे होठों वाले व्यक्ति जिनके होठों पर काले धब्बे हों तो ऐसे जातक का भाग्य कमजोर हो सकता है। होठों पर विद्यमान खड़ी रेखाएँ भी दोस्तों भाग्य को अवरोधक बना देती हैं। छोटे होठे वाले जातकों का जीवन दुर्भाग्यपूर्ण होता है। काले और खुरदरे होठों वाले जातक भाग्यहीन होते हैं। सूखे, काली रंगत धब्बेदार, कटे फटे तथा मोटे होठ वाला व्यक्ति धन के अभाव में ग्रस्त रहता है। दोस्तों, जिनके होंठ संकुचित होते हैं, मतलब ऐसे होंठ जो छोटे छोटे हों और बिल्कुल पतले हों, इनमें कोई भी रंग ना हो, जिन लोगों के होंठ ऐसे होते हैं वे आम तौर पर दिखावा ज़्यादा करते हैं। ये सोचते हैं कि जो भी ये कर रहे हैं वही ठीक है और ये बोलने में भी थोड़े कम होते हैं, मतलब थोड़ा कम बोलते हैं, जिसकी वजह से इन्हें घमंडी समझ लिया जाता है। दोस्तों, जिनके होंठ मोटे होते हैं, अधिक थुलथुले मांस से भरपूर होंठ जो देखने में थोड़े बदसूरत लगते हैं, जिन लोगों के होंठ ऐसे होते हैं दोस्तों, वे थोड़े क्रोधी स्वभाव के होते हैं। कभी-कभी ये बहुत ज़्यादा भावुक भी हो जाते हैं और इनका स्वभाव थोड़ा जिद्दी भी होता है। जिनके होंठ दो, दोस्तों रसिक होंठ जिन्हें कहा जाता है, होंठ लाल होते हैं, चिकने हों और देखने में कलात्मक हों, ऐसे होंठ वाले व्यक्ति बहुत ही अपनापन दिखाने वाले होते हैं। इनके होंठ सुंदर होते हैं, आकर्षक होते हैं। जीवन में इन्हें हर तरह तरह का सुख प्राप्त होता है और कई तरह की उन्हें उपलब्धियां भी मिलती हैं। जिनके होंठ थोड़े जंगली जैसे होते हैं, मतलब कि लंबे चौड़े मुंह वाले होते हैं, वे दोस्तों उन्हें ख्याति बहुत जल्दी मिलती है। बिना कोई प्रयास के ही वे आकर्षण का केंद्र बन जाते हैं। बिजनेस में भी उन्हें अच्छी खासी सफलता मिल जाती है और ख़ास तौर से मनोरंजन जगत में ये ख्याति प्राप्त कर लेते हैं। हालांकि अपनी सफलता के लिए अपने अंदर के जंगली व्यवहार को दबाना इनके लिए थोड़ा मुश्किल पड़ जाता है। जिनके होंठ दोस्तों चेरी के समान हो, बिल्कुल होंठ सुर्ख लाल, ऊपर की ओर उठे हुए और हल्के गोलाकार हो, बिल्कुल चेरी जैसे, तो ऐसे ऐसी जो महिलाएं हैं, महिलाओं की इच्छाएं, यदि महिला है इस टाइप की तो उसकी जो इच्छाएं कभी ख़त्म नहीं होती हैं। हर चीज़ पाने की उसके अंदर एक प्रबल इच्छा होती है और हर चीज़ में, हर काम में बिल्कुल परफेक्ट और बुद्धिमान भी होती है। साथ ही दूसरों को समझने की क्षमता भी इन स्त्रियों में बहुत अच्छी होती है और बहुत ज़्यादा होती है। मित्रों, वह जीवन साथी के प्रति भी बेहद वफादार होती हैं। ये दूसरों की काउंसलिंग भी बहुत अच्छे ढंग से करती हैं और बहुत ही प्रभावशाली होती हैं। जिनके होंठ दोस्तों थोड़े ज्वलंत होते हैं, मतलब कि हल्के चौड़े होंठ जो सामने वाले को एकदम से आकर्षित करें, या मैं यूँ कहूँ कि प्रेम की आग पैदा करे, ऐसी महिलाएं बहुत ही रिजर्व होती हैं। लेकिन हाँ, प्रेम के मामले में ये अपनी लाइफ पार्टनर को कभी किसी भी मामले में निराश नहीं होने देती हैं।
और दोस्तों, पतले होंठ जो आगे की ओर झुके हुए हों, मुंह बंद करने पर दोनों होठों के बीच हल्का गैप दिखाई दे, ऐसी महिला स्वतंत्र रहना पसंद करती है। ये किसी के दबाव में आकर कोई काम नहीं करेगी। ये स्त्रियां बेहद ईमानदार होती हैं। जिनके होंठ दोस्तों बिल्कुल लाल होते हैं, वे कर्मठता के प्रतीक हैं। जिन लोगों के होंठ ऐसे होते हैं, वे जल्दी गुस्सा होने वाले और साहसी भी होते हैं। ये लोग वो काम भी आसानी से कर लेते हैं जो दूसरों के लिए करना मुश्किल होता है। ये अपने काम के प्रति बहुत ही ईमानदार होते हैं। जिनके दोनों होंठ समान और सुंदर हो, ऐसा व्यक्ति सत्यप्रिय, सुशील एवं सज्जन वृत्ति का होता है। वह कोमल शब्दों से युक्त मीठी वाणी का प्रयोग करने वाला होता है। परहितकारी तथा भाग्यशाली जीवन व्यतीत करने वाला होता है। जिसके दोनों होंठ मोटे हों, ऐसा व्यक्ति मुंह फाट होता है। अंतर्मन से कोई रहस्य छिपाकर नहीं रखता, खान पान में विशेष रुचि रखता है और लगभग लगभग जिसे हम फूडी कहते हैं, वो इस टाइप के लोग होते हैं। जिस व्यक्ति के दोनों होंठ बिल्कुल पतले हों, ऐसा व्यक्ति सरल चित्त का होता है। संघर्ष में, संघर्ष करके ही मतलब उसे उन्नति मिलती है और ढलती हुई आयु में उसे हर प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं। ऊपर का होंठ भारी दिखाई दे, ऐसा व्यक्ति दोस्तों बहुत ही प्रभावशाली होता है और स्वादिष्ट भोजन की लालसा रखता है तथा इसकी प्रकृति गंभीर होती है। जिसका निचला होंठ भारी होता है दोस्तों, वो अहंकारी वृत्ति का प्रतीक है। ऐसा व्यक्ति अपनी बात मनवाने के लिए कुछ भी कर सकता है। दूसरों का दुख सुनकर या देखकर आंतरिक प्रसन्नता भी अनुभव कर सकता है और सहनशील भी होता है। और जिसके होंठ दोस्तों थोड़े थोड़े ललछर होते हैं, रक्तिम होंठ जिसे कहा जाता है, ऐसा व्यक्ति शौर्य, वीर्य और उत्साह के घोतक होते हैं। ऐसे नर नारी काम लालसा का भरपूर लाभ प्राप्त करते हैं, ऐश्वर्यशाली एवं धनवान भी होते हैं। काले होंठ होते हैं जो दोस्तों जिनके, वे कपट और संघर्ष का प्रतीक है। ऐसे व्यक्ति मिथ्यावादी होते हैं तथा दुख ही भोगते हैं। जिनके होंठ दोस्तों गुलाबी होते हैं, वे गुलाबी होठों वाले लोग व्यवहार कुशल, अच्छी सोच वाले व तीव्र बुद्धि वाले होते हैं। ऐसे लोग किसी को भी एक ही मुलाकात में अपना अच्छा दोस्त बना लेते हैं। ये दोस्ती निभाने में भी विश्वास करते हैं। जिनके होंठ दोस्तों उभरे हुए होते हैं, जिनके होंठ आगे की तरफ उभरे हुए होंगे, ऐसे लोग आमतौर पर मांसाहारी व छोटी बुद्धि वाले होते हैं। ये स्वयं को बहादुर दिखाते हैं, लेकिन अंदर से बहुत ही डरपोक होते हैं।
दोस्तों, लाल, पतले, चिकने और अच्छी आकृति वाले होंठ सुखद दाम्पत्य जीवन के घोतक होते हैं। अगर निचला होंठ लाल, गोल एवं एक पतली रेखा वाला हो तो ये बहुत ही भाग्यशाली और धनवान होने का प्रतीक है। मोटे, भारी तथा चौड़े होंठ चरित्र को संदिग्ध कर, कर देते हैं, विशेषकर यदि जातक स्त्री जातक है तो। यदि निचला होंठ मोटा तथा रंग में काला हो तो यह स्वभाव और चरित्र में संदिग्धता व जीवन साथी से बिछोह दे सकता है। यदि निचला होंठ सूखा, लंबा व पतला हो तो वह बीमारी का कारण भी बन सकता है और बीमारी का संकेत देता है। दोस्तों, जिस स्त्री के नीचे वाले होंठ, होठों के होठों पे महीन बाल हो, वह स्त्री अपने सास ससुर की सेवा करने वाली तथा अपने पति को प्रसन्न करने वाली होती है। ये कलात्मक कार्यों में काफ़ी निपुण मानी जाती है। तो दोस्तों, सभी अंगों का अलग-अलग महत्व होता है। आज हमने जो बात की है वो होठों को लेकर के की है कि होठों को यदि आप देखेंगे, इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आप होठों को देख करके व्यक्ति के चरित्र के बारे में, उसके स्वभाव के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखते रहे दोस्तों, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय श्री कृष्ण।